हलो बच्चो आज ही क्लास में हमें स्टार्ट करने वाले हैं बेसिक अकाउंटिंग टर्म का पार्ट नमबर फोर अलड़ी चाप्टरी को पर थ्री पार्ट्स अप्लोड कर चुगा अगर आपने वो नहीं देखा वो भी देख लेना आज ही क्लास में दो और इस डील करता है सिंपल हम उसको गुट्स कहते हैं एक ग्रॉसरीज वाला डील करता है दाल के अंदर चावल के अंदर ऑइल के अंदर मसालों के अंदर चिप्स के अंदर या फिर कॉल्डिंग्स वगेरा के अंदर या मिल्क के अंदर ये सारा उसका स्टॉक है लेकिन एक ग जाते हैं कि इसी home appliances की दुकान पर तो home appliances के वाला AC बेच रहा है, fridge बेच रहा है, प्रेस बेच रहा है, यह सारी चीजे बेच रहा है, oven बेच रहा है, तो यह सब उसका क्या है, यह सब है उसका stock, लेकिन उसकी दुकान में अगर कोई counter ऐसा है, जिस पर वो deal कर रहा है, यह chair बिच्छी हुए, जिस पर वो deal कर रहा है customers के साथ, वो उसका stock नहीं है, एक कपड़े वाली की दुकान पर जाते हैं, तो जितना भी कपड़ा उसकी दुकान के अंदर है, वो सब जो उसने बेचने के लिए लेकर आया, वो सब उसका goods है, लेकिन जिस चीज के अंदर वो deal नहीं करता, जिस लाइक उसकी दुकान के अंदर एक water cooler रखा हुआ है, पानी पीने का या fridge रखा हुआ है, ठीक है, तो वो उसका goods नहीं है, तो goods क्या होते हैं, goods वो होते हैं, जिसमें हमारा business simple deal करता है, the product in which our business deal in, जिसमें हमारा business deal कर रहा है, वो हमारा stock है, the item that are purchased for the purpose of resale, क्या रहा है कि वो item जिसे हमने purchase ही resale के लिए करा है, वो हमारा goods होता है, ठीक है, not for use in the business, इसे हम business के अंदर use नहीं करते हैं, इसके अंदर हम business के अंदर use नहीं करते हैं, जैसे मानलोग कोई AC की दुकान है, जहां पर AC बीखता है, तो AC वाला क्या सारे AC को अपने business के अंदर use करने लग जाता है, नहीं, बल्कि pack करके रखता है, जब customer आते हैं, उन्हें दिखाते हैं, और फिर उनको बेच देता है, furniture वाला सारे furniture का use नहीं करता है, जो उसे बेचना होता है, ठीक है, इसी तरह से जो परचून की दुकान वाला होता है, general store वाला होता है, वो सारी चीज़ों को खुद use नहीं करता है, बल्कि वो क्या करता है, उसे बेचने के लिए रखता है, तो इसका use हम business के अंदर नहीं करते हैं, तो मैंने आप लोगों को बता दिया, कि goods कौन से होते हैं, goods वो होते हैं, जिसमें हमारा business deal करता है, और इसे हम खरीदते हैं, किस लिए, resale के लिए, ठीक है, और इसका हम business के अंदर use नहीं करते हैं, इसे हम resale के लिए, खरीद के लिए कराते हैं, जैसे एक groceries के दुकान के लिए सब goods हैं, ठीक है, तो बच्चों, next word हम समझने वाले हैं, stock का मतलब क्या था, stock का simple, मतलब stock को हम लोग inventory भी कहते हैं, meaning, refer to the amount of goods, कहारा है कि ऐसा goods, laying, जो रखा हुआ है, unsold on a particular date, किसी कपड़े की दुकान पर आप जाते हो, तो कपड़े वाला पहले से ही, बहुत सारे कपड़े अपनी दुकान में रखता हैं, और उसी मेंसे आपको दिखाता है, जब आप customer बन के जाते हो, इसे हम लोग कहते हैं, stock, furniture की दुकान पर जाते हैं, पहले से बहुत सारा furniture रखा होता है, जो वो बेचिने के लिए रखता है, इसे कहते हैं हम लोग stock, इसी तरीके से home appliances की दुकान पर जाते हैं, तो बहुत सारी चीज़ उस पर पहले से होती है, जो वो बेचता है, उसे हम लोग कहा देते हैं, stock, stock का मतलब आप जिस चीज़ में deal करते हो, उसका बहुत सारा पार्ट आप रखते हो, ताकि customer आए, तो आप उसको hand to hand बेच सको, इसे हम लोग कहते हैं, stock, clear हो गया, तो stock का मतलब unsolved goods, जो आपके पास किसी particular date पर आपने क्या कर रखा है, carry कर रखा है, stock may be, एक होता है opening stock, और एक होता है closing stock, देखो एक होता है calendar year, और एक होता है हमारा financial year, generally हमारा year कभ स्टार्ट होता है, एक जनवरी को स्टार्ट होता है, और 31 December को end हो जाता है, इस दिन हम new year भी मनाते हैं एक जनवरी को, ठीक है, new year वाले दिन हम लोग party party करते हैं, तो ये आप भूल जब, आप commerce वाले बच्चे हो, तो आपका जो new year मनेगा, वो किस दिन मनेगा, एक अप्रेल के दिन मनेगा, ठीक है, commerce वाले बच्चों के लिए, जो financial year होता है, हम financial year याद रखेंगे, ठीक है, हमारा जो financial year की starting होती है, एक अप्रेल को होती है, और 31 March को end होता है, तो commerce वाले बच्चों का happy new year मन जाता है, किस दिन, एक अप्रेल के दिन, और year end होता है, 31 March को, आप मान के चलो, कोई भी business वाला, एक अप्रेल के दिन, business start होता है, एक तरीके से देखा जाए, लोजिकली business start हो रहा है, एक अप्रेल के दिन, और end होता ही 30 March के दिन, आप ये चीज़ याद रखो, अगर मान लो किसी shop के अंदर, मान लो आपकी कपड़े की दुकान है, एक अप्रेल को, आपके पास, 10 लाख रुपे का समान था, कितने रुपे का समान था, 10 लाख रुपे का समान था, तो एक अप्रेल के दिन, आपकी दुकान में जितने का समान था, यानि जितने का stock है, जितने का goods है, इसे कहते हैं opening stock, आपने पूरे साल में क्या करा, बहुत सारा समान खरीदा, बहुत सारा समान बेचा, बहुत सारा समान खरीदा, बेचा, तो आप साल के end में जाकर आपके पास जो stock बचा है वो कितने का बचा है छे लाग रुपे का बचा है तो साल के पहले दिन जो stock होता है opening stock और साल के end वाले दिन जो stock होता है वो closing stock तो 1 April को जो stock होता है उसे कहते है opening stock और 31 March को जो stock होता है उसे हम लोग क्या कहते है closing stock Opening stock refer to the amount of unsold goods क्या रहा है कि एक ऐसा unsold goods जो beginning of the financial year financial year कब होता है 1 April से 31 March यानि 1 April को यानि beginning of the financial year 1 April होता है 1 April को जितना भी stock आपके पास होता है उसे opening stock और 31 March के दिन यानि कि end of the financial year आपके पास जो भी unsold goods होता है उसको हम लोग कहते हैं closing stock इतनी बात आपको समझ में आगे होगे कि stock में अच्छा एक चीज़ और यहां पर बताई गया stock को तीन पार्ट में classify किया गया stock may be the following kind finished goods, raw material ठीक है and work in progress अब जैसे मैं मान के चलता हूँ कि मैं शर्ट बनाता हूँ और शर्ट बनाकर बेच देता हूँ ठीक है, तो मेरे पास 500 शर्ट ऐसे हैं जो बिलकुल बनकर ready है, pack कर रखा है यानि customer आएगा और मैं तुरंद बेच सकता हूँ ready, बिलकुल ready shirt है मेरे पास वो ready shirt मेरे पास जो है उसको हम लोग कहते हैं finished goods क्या कहते हैं, finished goods, ठीक है उसके अलाबा 500 shirt के अलाबा 300 shirt ऐसे हैं जो आधे अधूरे तयार है मतलब कि उन्हों पूरी stitching हो चुके है लेकिन किसी में button नहीं लगा किसी के अंदर आधी stitching नहीं हुई या फिर किसी का collar अभी चिपका नहीं है तो इस तरीके से तो इसे हम लोग कहते हैं work in progress यानि कुछ stock ऐसा है जिस पर भी कुछ काम होना बाकी है तब उसके बाद वो बिकेगा और कुछ stock होता है जो raw material की form में यानि कि कुछ shirt का कपड़ा बिलकुल अलग रखा है button अलग रखा हुआ धागा अलग रखा है तो इसे हम लोग कहते हैं raw material तो stock तीन form में होता है किस-किस form में finished goods की form में raw material की form में और work in progress की form में तो आज की class के अंदर मुझे दो word आपको अच्छी तरीकी से समझाने थे पहला word हमारा क्या था stock, sorry goods और दूसरा word मेरा क्या था stock तो यह दोनों word I hope कि आपको समझ में आगे होंगे अगले class के अंदर हम इसके कुछ और words सीखेंगे